क्या आपने कभी ऑब्जर्व किया है कि anda pakne पे हार्ड क्यों हो जाता है? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पुनीत और आपका मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Food Science के एक नए वीडियो में। आज हम इसी अंडे के फंडे के बारे में जानेंगे कि anda pakne पे आखिर हार्ड क्यों हो जाता है। anda बना होता है दो कंपोनेंट से, egg वाइट और egg योक। ये दोनों पानी के एक सैक रहते हैं जिसके अंदर प्रोटीन बिखरा हुआ होता है। एल्बुमिन एक मेजर प्रोटीन है जो अंडे में पाया जाता है, इसीलिए इसको हम बेस्ट और चीपेस्ट सोर्स मानते हैं प्रोटीन का। हर हज़ार पानी के मॉलिक्यूल के बीच में एक प्रोटीन का मॉलिक्यूल, और ये प्रोटीन का मॉलिक्यूल एक उलझे हुए चेन के फॉर्म में रहता है। अपने आप में इनके एक बॉन्ड होता है, इसलिए ये उलझा हुआ चेन के फॉर्म में रहते हैं। जब हम इसमें हीट अप्लाई करते हैं 63 डिग्री सेल्सियस पे, 63 डिग्री सेल्सियस पे ये molecules अपने आप में इतनी तेज़ी से टकराते हैं कि इनके बीच में जो बॉन्ड रहता है, जो इसे उलझे हुए शेप में रहता रखता है, वो टूट जाता है और ये चेन के फॉर्म में आ जाते हैं। अब ऐसे चेन्स बहुत सारे हैं इसके बगल में, ये उनके उन उनसे जुड़कर एक थ्री डायमेंशनल नेटवर्क बना लेता है जिसके बीच में पानी अटक जाता है। इसी की वजह से जब आप अंडे को कुक करते हैं, ये पूरी तरीके से हार्ड ना रहते हुए हल्का सा सॉफ्ट और हार्ड रहता है। पूरा पानी ज़रूरी नहीं कि उसी के बीच में रह जाए। आपने देखा होगा जब आप अंडे को बॉईल करते हैं तो छिलके और अंडे के बीच में हल्का सा पानी रहता है, वो यही पानी है। और अगर आप फ्राई कर रहे हैं या फिर omelette बना रहे हैं तो अंडे का पानी एवापोरेट हो जाता है। अब यही अंडे की प्रॉपर्टी को हम बहुत जगह यूज़ करते हैं। एक कॉमन जगह है, वो है केक बनाने में। केक बनाने में हालांकि हम हीट का अप्लाई नहीं करते, पहले पहले हम उसे मैकेनिकल तरीके से उसके बॉन्ड को तोड़ देते हैं, या हम विस्क का यूज़ करते हैं या फिर हम ब्लेंडर का यूज़ करते हैं, जिससे कि उसके बॉन्ड टूट जाते हैं और वापस से वो चेन के फॉर्म में आ जाते हैं। अब केक बनाने के प्रोसीजर में हम एयर को इसके गैप्स में फिल करते हैं। पहले पानी फिल होता था, अब एयर फिल होती है। इसी की वजह से हमको केक सॉफ्ट और फ्लफी मिलता है। अगर आप अंडे को पूरी तरीके से कुक करना चाहते हैं, 80 डिग्री सेल्सियस पे ये पूरी तरीके से कुक हो जाता है। 63 डिग्री सेल्सियस पे ये स्टार्ट होता है और 80 डिग्री सेल्सियस पे ये पूरी तरीके से कुक हो जाता है। मैं आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग लगा होगा। ऐसे ही और वीडियोस के लिए SCRIBE कीजिए Food Science Channel को। और आप किसी किसी टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर उसको कवर अप करने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।